दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूं दर्शकों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आप सभी जानते हैं कि 3 जुलाई दिन सोमवार को आषाढ़ माह की बड़ी गुरु पूर्णिमा है। गुरु पूर्णिमा का बहुत अधिक महत्व होता है। माना जाता है कि यदि गुरु पूर्णिमा के दिन तुलसी के नीचे हम एक चीज बांध देते हैं तो हमारे जीवन के सभी कष्ट, दुख और तकलीफ दूर होते हैं। पूर्णिमा तिथि बहुत ही शुभ मानी जाती है। हमारे हिंदू धर्म में माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए पूर्णिमा तिथि बहुत अति उत्तम मानी जाती है। और ऐसा भी कहा जाता है कि भगवान श्री हरि विष्णु का पुनर् पहले के जन्म में तुलसी जी उनकी पत्नी का ही अवतार है। तो यदि आप तुलसी जी को प्रसन्न कर लेती हैं, उनके समक्ष एक चीज बांध देती हैं, तो माता तुलसी आपसे अति प्रसन्न होती हैं और माँ तुलसी हमारे घर की रक्षा भी करती हैं। माना जाता है हिंदू धर्म शास्त्र में जिस भी घर के आंगन में माता तुलसी विराजमान होती हैं, उस घर में कभी भी कष्ट और दुख तकलीफ नहीं होते हैं। इसी के साथ में माता तुलसी घर में माँ लक्ष्मी का भी प्रवेश कराती हैं। स्थायी रूप से माता लक्ष्मी का घर में वास होता है। तो यदि आप भी अपने जीवन में उन्नति चाहते हैं, प्रगति चाहते हैं, अपने जीवन में स्थायी रूप से धन चाहते हैं ताकि आपके जीवन में कोई तकलीफ ना हो, आपका परिवार सुखमय जीवन जिए, तो ऐसी परिस्थिति में इस आषाढ़ माह की गुरु पूर्णिमा का लाभ आप अवश्य ही उठाएं। माता तुलसी को प्रसन्न कर अपने घर में खुशियां भरें। ऐसा माना जाता है हिंदू धर्म शास्त्र में कि तुलसी के समक्ष यदि हम यह गलतियां नहीं करते हैं तो माता तुलसी हमें प्रसन्न होकर हमारे घर में सदैव सकारात्मक ऊर्जा का वास कराती हैं और घर में सुख समृद्धि का वास होता है। कुछ गलतियां ऐसी होती है जब हम तुलसी जी को अपने घर में विराजमान तो कर लेते हैं, लेकिन उनके समक्ष यह छोटी-छोटी गलतियां कर देते हैं। जैसे कि भगवान के शिवलिंग, शिवलिंग को तुलसी जी में कभी विराजमान नहीं करना चाहिए। गणेश जी की मूर्ति को भी कभी तुलसी जी के गमले में या तुलसी जी के पास नहीं रखना चाहिए। तुलसी जी के पास कांटेदार पौधे भी कभी नहीं रखना चाहिए, क्योंकि तुलसी माता हमारे घर में हमारे घर में सुख समृद्धि लेकर आती हैं, सकारात्मक ऊर्जा का वास कराती हैं। तो यह छोटी-छोटी सी गलतियां हमें कभी नहीं करनी चाहिए। इसी के साथ में जिस भी हिंदू धर्म में कि जिस भी घर में माता तुलसी विराजमान होती हैं, उस घर में सदैव खुशहाली बनी रहती है। आइए दोस्तों जानते हैं कि तुलसी जी में ऐसी कौन सी चीज हम बांध देते हैं तो हमारे जीवन की कामना पूर्ण होती है। आप सभी जानते हैं भगवान श्री हरि विष्णु को या श्री Krishna को तुलसी भोग में तुलसी जी अवश्य दी जाती है। बिना तुलसी के भोग कभी भी भगवान स्वीकार नहीं करते हैं। इसलिए यदि आप भी भगवान श्री हरि विष्णु और कृष्ण जी को भोग लगाते हैं तो उनके भोग में तुलसी बेलपत्र, तुलसी पत्र अवश्य ही रखिएगा, जिससे कि भगवान आपके भोग को स्वीकार करेंगे और आपकी उस कामना को पूर्ण करेंगे। हमारे हिंदू शास्त्र में कई ऐसे नियम बताए गए हैं, जैसे कि पूजा करने का नियम, भगवान को किस प्रकार रखने का नियम, आपका पूजा घर कैसा होना चाहिए, क्या चीजें उसमें नहीं होनी चाहिए, सारी बातों के बारे में बताया गया है। यदि उन बातों के बारे में भी आप जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य ही बताइएगा, हम आपके लिए उस पर भी वीडियो लेकर आएंगे। लेकिन उससे पहले जानते हैं कि इस गुरु पूर्णिमा पर आप यह तुलसी जी में कौन सी एक चीज बांध देंगे जिससे कि आपके जीवन की कामना पूर्ण होगी, आपके घर में स्थायी रूप से माँ लक्ष्मी का वास होगा। चलिए जानते हैं। सबसे पहले तो सुबह जल्दी उठकर ही आपको तुलसी माता की, की पूजा करना है, उनके समक्ष दीपक प्रज्वलित करना है। उसके बाद अपनी लंबाई का आपको लाल धागा ले लेना है। अपनी जितनी आपकी लंबाई है उतना ही आपको लाल धागा ले लेना है और उसमें अपनी कामनाओं के अनुसार एक एक आपको गांठ लगा देनी है। जितनी भी आपकी कामना है, कम से कम ग्यारह गांठें तो आपको लगानी ही है। उसके बाद में यह जो लाल धागा है, आप मौली भी ले सकते हैं, जो लाल वाला धागा आता है वो भी ले सकते हैं, या पूजा में हम मौली जो प्रयोग करते हैं वह भी ले सकते हैं। उसे अपनी कामना कर कर आपको तुलसी जी में बांध देना है और उनके समक्ष आपको प्रार्थना करना है। एक पूजा की सुपारी आपको अर्पित कर देनी है, मिट्टी में थोड़ा सा दबा देना है। कुमकुम हल्दी से माता तुलसी का पूजन करना है। आपकी कामना माँ तुलसी अवश्य ही सुनेंगी और इस गुरु पूर्णिमा पर आपके जीवन की सारी समस्याएं दूर होंगी। यदि वह आर्थिक समस्या हो, रोग से संबंधित हो, किसी भी प्रकार की समस्या हो, अवश्य ही दूर होगी। हर हर महादेव, Shree shivay namastubhym. धन्यवाद दर्शकों।